दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ रागी नारियल के लड्डू। रागी यानी नाचनी और ताज़े नारियल से लड्डू बनाए के। रागी यानी नाचनी ग्लूटेन फ्री के साथ साथ हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद। अनीमिया हो, हेयर फॉल हो, वेट लॉस करना हो तो ये रागी के लड्डू बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ राखी और Rakhis Rasoi में आपका स्वागत है। पहले मैं यहाँ पर फ्रेश नारियल को तोड़ लेती हूँ। नारियल को तोड़ने के बाद उसका पानी निकाल दे और उसे स्क्रैप करें। यहाँ पर हमें नारियल के छिलके नहीं चाहिए, नारियल का जो वाइट पार्ट है ना, बस उसे अच्छे से स्क्रैप कर दे। ताज़े नारियल से बने लड्डू बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगेंगे, तो आप ताज़े नारियल ही यूज़ करें। स्क्रैप करने के बाद देखिए इस तरह रहेगा। अब ये लगभग 1 कप ताज़ा नारियल है। एक मोटे तले वाली हांडी लेंगे या कढ़ाई ले और उसमें पहले घी डालें। यहाँ पर मैं देसी गाय का घी यूज़ कर रही हूँ। पहले 2 टेबलस्पून घी इसमें डालिए और इसमें रागी का आटा डालेंगे। रागी का आटा यानी नाचनी का आटा। तो ये 2 कप रागी का आटा है। बस रागी का आटा इसमें डालें और धीमी आंच पर इसे रोस्ट करते जाइए जब तक कि हल्की सी महक ना आ जाए और रागी में कचास निकल जाए। तो इसे रोस्ट करते जाओगे ना, कलर भी चेंज हो जाएगा और एक बहुत ही अच्छी महक आ जाएगी। अगर आपको काफ़ी ज़्यादा ड्राई लगता हो तो बीच में 1 टेबलस्पून घी और डाल दीजिए और इसे रोस्ट करिए लगभग 7 से 8 मिनट। धीमी आंच पर रोस्ट करिएगा, बिल्कुल भी छोड़िएगा मत, बस इसे रोस्ट करते जाइए। रोस्ट होने पर इसकी टेक्सचर देखिए इस तरह हो जाएगा। अगर हल्का सा भी कच्चा रहेगा ना तो खाने में अच्छे लगेगा नहीं, तो आराम से आप इसे रोस्ट करिए। रोस्ट होने पर देखिए इस तरह ग्रीन टेक्सचर हो जाएगा और कलर भी चेंज हो चुका है। अब इसमें मैं ताज़ा खिसा हुआ नारियल डाल रही हूँ। ये लगभग 1 कप है, यानी 2 कप रागी के आटे में मैं 1 कप ताज़ा खिसा हुआ नारियल डाल रही हूँ। नारियल को भी रागी के आटे से अच्छे से भून लेंगे लगभग 6 से 7 मिनट। मतलब जो ताज़ा नारियल है ना वो आराम से ड्राई होनी चाहिए और इसके फ्लेवर्स रागी के आटे में अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। अगर ताज़ा नारियल रोस्ट होने में आपने जल्दी की ना तो इसकी सेल्फ लाइफ कम हो जाएगी, हार्डली 2-3 दिन में ये ख़राब हो जाएगा। तो इस नारियल और रागी को अच्छे से रोस्ट करिएगा और 6 से 7 मिनट जब तक कि इसका टेक्सचर देखिए इस तरह ड्राई होनी चाहिए, एकदम फ्री फ्लोइंग। ये हो चुका है। अब इसे मैं ट्रांसफ़र कर दूँगी एक बड़ी सी थाल में। अब उसी हांडी में घी डालेंगे, तो 1 टेबलस्पून घी मैं और डाल देती हूँ और इसमें मन चाहे ड्राई फ्रूट्स को आप रोस्ट कर ले। यहाँ पर मैं सिर्फ किशमिश ऐड कर रही हूँ। इसके अलावा आप काजू, बादाम, पिस्ता, मूंगफली, सफ़ेद तिल जो ऐड करना चाहते हो कर सकते हो। बस रोस्ट करें और इसे निकालें। इसी घी में डालेंगे गुड़। तो यहाँ पर मैं देसी गुड़ यूज़ कर रही हूँ, आधा कप। रेशो बहुत सिंपल है, 2 कप अगर आटा रहेगा, 1 कप ताज़ा खिसा हुआ नारियल और आधा कप गुड़ डालें। गुड़ इसमें ट्रांसफ़र करते कि इसे मिक्स कर दीजिए और एक उबाल है इसे कुक करें। मतलब यहाँ पर हमें कोई चाशनी बनाने की झंझट नहीं है, बस गुड़ अच्छे से मेल्ट होना चाहिए और एक उबाल आना चाहिए। उबाल आने पर ये देखिए गैस बंद कर दी और इसी में 1 टीस्पून इलायची पाउडर डालें।
और इसे मिक्स कर दीजिए और तुरंत ही रागी वाले मिक्सचर में ट्रांसफ़र कर दे। और ये गरम गरम है तो झरने से ही फटाफट से मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद ऊपर से जो किशमिश हमने रोस्ट किया था ना, वो डाल दे। आप चाहें इसमें दरदरी कुटी हुई मूंगफली या सफ़ेद तिल भी डाल सकते हो। बस इसे मिक्स करिए और फटाफट से लड्डू बांध ले। अगर ड्राई लगता हो ना तो आप 1 से 2 टीस्पून दूध या घी डाल सकते हो। दूध डालोगे ना तो सेल्फ लाइफ कम रहेगी, मतलब 2-3 दिन में आपको खाना हो ना तो दूध डालिए, वरना आप घी डाल सकते हो। घी को मेल्ट करिए और उसके बाद डाल दीजिए और फटाफट से लड्डू बांध ले। लड्डू की साइज़ छोटी या बड़ी आप अपने हिसाब से कर सकते हो, या मेरी तरह लड्डू मोल्ड में भी इसे बना सकते हो। एक समान सारे लड्डू बन जाएंगे। अगर बच्चों को टिफ़िन में देना चाहते हो तो छोटे लड्डू बना दीजिए और बड़ों के लिए बना रहे हो तो बड़े लड्डू बना दीजिए। तो देखिए इस तरह ये लड्डू बन चुका है। ऊपर से पिस्ता की कतरन से मैं इसे गार्निश कर देती हूँ। तो फटाफट से सारे लड्डू बांध लिए। तो दोस्तों रागी की रेसिपीज आप सर्च करते हो ना तो इस तरह डेली आप रागी अपने डाइट में ले सकते हो। लड्डू खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट, प्रोटीन से भरपूर रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। और आपके साथ मैं कौन सी रेसिपी शेयर करूँ वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसी ढेर सारी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल Rakhis Rasoi यूट्यूब, इंस्टाग्राम और फेसबुक में फॉलो ज़रूर करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then keep trying my recipes.